Hello dear students, welcome to your online classes. I am Shelly, your maths teacher. And students, आज हम नेक्स्ट हम अपने सम करने जा रहे हैं, ओके, सब्ट्रैक्शन के। सो यस, अब हमारे पास क्या है 18 माइनस फाइव, तो 18 को कैसे राइट करेंगे? 8 at ones position, 1 at tens position, okay. और 5 को कहाँ पे लिखा है हमने? वंस पोजीशन में, तो वंस वाले वंस में से माइनस, टेंस वाले टेंस में से। सो वंस पर क्या है? 8 minus five, so 8 minus five करेंगे कितना आ जाएगा? 3, 1 as it is. Next 1 2 12, 12 minus 1, तो वंस वाला वंस में से माइनस करो, 2 minus 1 1, 1 as it is. Next 28 minus 3, 28 minus 3 करेंगे क्या आएगा? So this is your ones position, this is your tens. So ones वाला सब्ट्रैक्ट करो, 8 माइनस 3 करो क्या आएगा? 5। क्या 2 के नीचे सब्ट्रैक्ट करने के लिए है? नो, तो 2 as it is. Next 5 5 55, 55 minus 4, this is your ones, this is your tens. So 5 minus 4, 5 minus 4 1। क्या इधर सब्ट्रैक्ट करने के लिए कुछ है? No. So 5 as it is. Next 6 3 63, so minus क्या करना है? 2, तो वंस वाले में से वंस वाला माइनस करो, 3 minus 2 1, 6 as it is. So 63 minus 2 61। Next इधर देखो 94, 9 4 94 minus 4। So ones वाले में से माइनस करो, 4 माइनस 4, 4 माइनस 4 करेंगे क्या आएगा? 0, 9 as it is. So 94 minus 4 90। Okay, next 7 7 77, 77 minus 6। So जल्दी से करो, 77 माइनस 6 करेंगे तो वंस वाला वंस में से, टेंस वाला टेंस में से, जल्दी से कर दो, पहले इसे सॉल्व करो। यस, सो 7 माइनस 6 क्या होता है? 1, 7 as it is. So 77 minus 6 करके क्या आ गया? 71। ओके, सो ये वाले आपने सब्ट्रैक्ट करने हैं ऐसे सम, मैंने ऊपर वाले ये सारे करके बताए, अब आप भी करना इसे। ओके, नेक्स्ट देखो बच्चे क्या है। Yes, read them and solve it. Okay, so yes, first question इन्होंने करके दिखा रखे हैं। क्या लिखा है? Beena had 28 stamps, she gave 7 to her sister. Beena के पास कितने स्टैम्प हैं? 28। 7 उसने किसको दे दी? अपने सिस्टर को। So how many stamps does she have now? तो उसके पास कितने स्टैम्प्स रहती हैं वो आपने बताना है। ओके, सो यस, देखो कितनी स्टैम्प्स रहती हैं। यस, ओवरऑल कितनी स्टैम्प थी? 28। तो 7 उसने दे दी तो अपनी सिस्टर को दी ना, तो अब इसमें सब्ट्रैक्ट करेंगे। सो देखो कैसे लिखा है, 2 8 28 minus 7। So this is your ones, this is your tens. तो वंस को सब्ट्रैक्ट करेंगे, 8 minus 7, 8 minus 7 1 and 2 as it is. Okay, समझ आ गया? नेक्स्ट देखो बच्चे क्या है, second question. A fruit seller had 48 apples. Fruit seller के पास क्या है? 48 एप्पल्स। He sold 6। तो उसने कितने सेल कर दिए, कितने बेच दिए उसने? 6। How many apples are left? अब जो उसने बेच ही दिए, it means उसके पास फिनिश हो गए ना। ओवरऑल कितने थे? 48। सॉल्ट कितने कर दिए? 6। हमें ये बताना है कि उसके पास कितने रह गए, तो हम क्या करेंगे? माइनस। सो 8 माइनस 6, तो वंस वाला सब्ट्रैक्ट करेंगे, 8 माइनस 6 करेंगे, क्या आएगा? 2, 4 यहाँ। सो 48 माइनस 6 करते हैं तो क्या आता है? 4 2 42। सो 42 एप्पल्स हैं जो उसके वहां पर उसके पास रह गए। Okay, Ram bought 54 balloons on his birthday. 3 of them burst. How many are left? बच्चे क्या हुआ, 54 बैलून्स थे टोटल। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखो 5 4 54 और 3 बैलून्स क्या हो गए, फूट गए। सो 3 बैलून्स तो फूट गए यानी कम हो गए, तो क्या कर देंगे हम, माइनस। सो हमें बताना है how many are left, कितने रह गए वहां पर, तो क्या करोगे अब इसे minus. So 4 minus 3, 4 minus 3 करेंगे क्या आएगा, वन। क्या फाइव के नीचे सब्ट्रैक्ट करने के लिए कुछ है? नो। सो ये क्या आ गया? As it is. Okay, so fifty four minus three करते हैं तो क्या आएगा? Five one fifty one. Okay, so students next वाले थ्री आपने खुद ने ट्राई करने हैं, फोर फाइव सिक्स अच्छे से करना। ओके, अब ये नेक्स्ट इजी है ना ये, इसमें बच्चे आपको क्या करना है? ऐड करना है। क्या करना है? ऐड करना है। मैं आपको करके दिखाती हूँ, देखो ये आपकी वंस पोजीशन है और ये आपकी टेंस पोजीशन है। ओके, तो आपने वंस वाला वंस में ऐड करना है, टेंस वाला टेंस में। Six plus zero, six plus zero six, four plus two, four plus two six. Next two plus three, two plus three five, seven plus two, seven plus two nine. So it means seven two seventy two add two three twenty three and we will get nine five ninety five. Okay, next में क्या है? सिक्स जीरो सिक्सटी को ऐड करना है थ्री एट थर्टी एट में। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम पहले वंस को ऐड करेंगे। Zero plus eight, zero plus eight eight, ये आपका टेंस है। Six plus three, six plus three nine, easy है ना। Next four seven forty seven, three one thirty one, तो पहले वन ऐड करेंगे फिर tens. So seven plus one eight, four plus three, four plus three seven, so forty seven plus thirty one equal to seventy eight. Okay, so बच्चे एक्चुअली में क्या हो रहा है, जैसे देखो यहाँ पर क्या था, thirty two plus forty one, so two plus one किया तो थ्री, थ्री प्लस फोर किया तो सेवन। एक्चुअली में देखो बच्चे क्या किया हमने यहाँ पे, थ्री टू थर्टी टू है ना, फोर वन फोर्टी वन है ना, तो यहाँ पर जो टेंस है, टेंस में कौन कौन है, थ्री और फोर, तो उसकी ये टेंस वाली स्लाइड बना ली। यहाँ पर थ्री है तो यहाँ पर मैंने थ्री वर्टिकल थ्री स्लाइड्स ले ली, और फिर फोर है तो मैंने ऐसी फोर स्लाइड्स ले ली जिसमें टेन टेन के क्यूब हैं। नेक्स्ट वंस यानी सिंगल क्यूब, फर्स्ट में क्या है टू, तो मैंने यहाँ पर टू ले लिए अलग से छोटे छोटे क्यूब। फिर क्या है वन, तो यहाँ पर वन क्यूब ले लिया। ओके, सो अब बताओ सिंगल सिंगल क्यूब्स कितने हो गए, ऐसे स्क्वायर शेप में जल्दी से छोटे छोटे जो स्क्वायर्स हैं, यस वन टू थ्री, तो यहाँ पे क्या राइट करेंगे हम? थ्री। अब ये जो स्लाइड्स हैं टेन टेन के स्क्वायर्स की, yes one two three four five six seven, तो ये ओवरऑल कितनी है? सेवन। तो ओवरऑल क्या हो गया? सेवन थ्री सेवेंटी थ्री, ये ऐसे बन गया। ओके, समझ आ गया आपको? तो ऐसे करना है आपने, ये आपका आज का होमवर्क है स्टूडेंट्स, तो आप ये अच्छे से करना, कोई भी मिस्टेक नहीं करनी है। ओके, सो ये आप ध्यान से देख लीजिए। So thanks for watching, bye bye to all of you, bye bye.